आज के बाद एक खरोच भी आई दुनिया जला दूंगा बाबा।
इसमें पूरा गेम बदल चुका है मामा। हीरो villain और villain हीरो बनकर भौकाल मचा रहे हैं। संजू बाबा ने तो अधीरा बनकर ऐसा ट्रेंड बदला कि हर एक डायरेक्टर अपनी फिल्म में किसी न किसी एक्टर को ही villain बनाने में लगा हुआ है। और फिर लॉर्ड बॉबी ने villain बनकर इतना तगड़ा कमबैक किया कि कुछ एक्टरों को तो villain बनने की खुजली हो गई। मैं villain बनूंगा, मैं villain बनूंगा, मुझे इससे अच्छी एक्टिंग आती, इसको बिल्कुल नहीं आता। तो सन 2024 और 25 में कुछ ऐसी फिल्में आने वाली है जिसमें एक्टर ही खतरनाक villain के रोल में नजर आएंगे और बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचाएंगे। इस लिस्ट में जितने भी एक्टर हैं मिस मत करना, और लास्ट वाला तो मेरा फेवरेट है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Powerful people make places powerful.
Number 10 पर है रॉकी भाई। रॉकी भाई ने एक ऐसी फिल्म बनाई कि सबको सबकी औकात दिखाई। सोचो कोई साल में 4 पिक्चर तो कोई 5, बट रॉकी भाई सिर्फ केजीएफ फ्रेंचाइजी को बनाकर इंडिया के मोस्ट पॉपुलर एक्टर की कैटेगरी में बने हुए। तो रॉकी भाई ने भी बॉलीवुड की तरफ रुख मोड़ लिया है और नितेश तिवारी की बिग बजट मूवी रामायण के अंदर रावण का रोल प्ले करने वाले हैं, जिसमें भगवान राम के रोल में रणबीर कपूर और सीता के रोल में साई पल्लवी दिखेंगी। वहीं हनुमान के रोल के लिए सन्नी पाजी को कास्ट किया गया है। अभी हाल ही में खबर आई थी कि इसकी शूटिंग स्टार्ट हो गई है। तो आपके हिसाब से क्या लगता है रॉकी भाई रावण के रोल में फिट बैठेंगे कि नहीं, कमेंट करके जरूर बताना। वहीं अगला villain संजू बाबा।
Was wrong.
धीरे से भौकाल मचाने वाले संजू बाबा को villain के रोल में देखने के लिए पब्लिक पागल रहती है। लोग तरस रहे हैं कि संजू बाबा के दर्शन कब होंगे। यहाँ तक बोल डाला कि संजू बाबा से बड़ा villain कोई नहीं। तो संजू बाबा इस बार हमें डबल स्मार्ट शंकर में नजर आने वाले हैं। डबल स्मार्ट शंकर 2019 में आई स्मार्ट शंकर का सीक्वल है, जिसमें हमें राम पोथिनेनी देखने को मिले थे। स्मार्ट शंकर में राम पोथिनेनी की बेहतरीन एटीट्यूड वाली एक्टिंग लोगों को खूब पसंद आई और राम पोथिनेनी के कैरियर की वन ऑफ the best फिल्मों में गिनी जाती है। तो मेकर्स डबल स्मार्ट शंकर में उससे भी डबल डोज देने वाले हैं, यानी इस बार स्मार्ट शंकर को अपने संजू बाबा से भिड़ना पड़ेगा। फिर पता चलेगा कि शंकर कितना स्मार्ट है। संजू बाबा इसमें एक दमदार villain के रोल में नजर आएंगे। बिग बुल जो एक बहुत ही बड़ा गैंगस्टर होगा। फिलहाल डबल स्मार्ट शंकर को 14 जून 2024 को रिलीज करने का प्लान बनाया जा रहा है। हालांकि अभी इसकी शूटिंग चल रही है। नंबर 8 पर सैफ अली खान। सैफ अली खान पिछली कई फिल्मों में villain बनकर भौकाल मचा चुके हैं। आदि पुरुष में रावण के किरदार में नजर आए थे, बट लोगों ने खूब ट्रोल किया। वहीं तानाजी में इनके दमदार एक्टिंग ने सबको हिला डाला था। तो सैफ अली खान एक बार फिर देवरा पार्ट 1 के अंदर villain के रोल में नजर आएंगे।
जिनमें इनका नाम भैरा होने वाला है, जो समुद्री डाकुओं का सरदार होगा। जूनियर एनटीआर की much awaited picture Devara part 1, जिसमें एनटीआर समुद्री डाकुओं से भिड़ेंगे। इस बार सैफ अली खान एनटीआर से मारामारी करते नजर आएंगे। जैसा कि फिल्म का प्लॉट समुद्री डाकुओं के इर्द गिर्द रखा गया है, तो इसमें कुछ खतरनाक अंडर वाटर एक्शन सीन भी शूट किया गया है। हालांकि खबर यह भी आई थी कि देवरा की शूटिंग के दौरान सैफ अली खान घायल हो चुके थे, जिसकी वजह से शूटिंग को कुछ समय के लिए रोक दिया गया था। देवरा को डायरेक्ट कर रहे हैं कोराताला शिवा, वो भी बिग लेवल पर। इसका बजट रखा गया है 300 करोड़। वहीं जूनियर एनटीआर और सैफ अली खान के अलावा जाह्नवी कपूर भी दिखेंगी। तो फिल्म को 10 अक्टूबर को रिलीज किया जाएगा। इस लिस्ट में नंबर 7 पर है लॉर्ड बॉबी। अगर संजू बाबा के बाद किसी एक्टर को villain के रोल में सबसे ज्यादा पसंद किया गया तो वो है लॉर्ड बॉबी। लॉर्ड बॉबी इसमें भौकाल काट रहे हैं। एनिमल में बिना कुछ बोले सबकी बोलती बंद कर दी थी। अबरार ने ऐसा तहलका मचाया कि लोग बोलने लगे कि ये है बॉलीवुड का असली villain. अब लॉर्ड बॉबी साउथ में भी भौकाल मचाने वाले हैं। सूर्या की मच अवेटेड फिल्म Kanguva में सूर्या के अपोजिट रोल में लॉर्ड बॉबी नजर आएंगे, जिनका नाम अधीरन होने वाला है। अभी Kanguva के टीजर में लॉर्ड बॉबी के लुक ने तो चारों तरफ डंका बजा दिया है और पब्लिक ने इसे एनिमल से भी बड़ा villain बता दिया है। Kanguva जो शिव द्वारा निर्देशित एक फैंटेसी फिल्म होने वाली है, जिसमें 1000 साल पहले की कहानी देखने को मिलेगी। बताया जा रहा है कि बॉबी देओल का डबल रोल होगा, लेकिन अभी तक दूसरा रोल रिवील नहीं किया गया है। सूर्या और बॉबी के अलावा दिशा पाटनी और जगपत बाबू भी नजर आएंगे। फिलहाल इसकी शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है और इसी साल रिलीज होगी। वहीं नंबर 6 पर है कमल हसन। तमिल इंडस्ट्री के लीजेंड एक्टर कमल हसन, जिनको आप विक्रम फिल्म में देखे होंगे। फिलहाल कमल हसन प्रभास की मच अवेटेड फिल्म Kalki में नजर आएंगे, जो एक साइंस फिक्शन मूवी होने वाली है। नाग अश्विन द्वारा निर्देशित Kalki, जिसका बजट 600 करोड़ रखा गया था, यानी इंडिया की अब तक की सबसे महंगी फिल्म, जिसमें प्रभास भगवान Kalki के अवतार में दिखेंगे। बताया जा रहा है कि कमल हसन Kalki के अंदर villain के रोल में नजर आएंगे, जिसमें प्रभास और कमल हसन के अलावा कई बड़े एक्टर भी नजर आने वाले हैं। दीपिका पादुकोण, दिशा पाटनी, अमिताभ बच्चन। फिलहाल Kalki की शूटिंग अभी तक जोरों शोरों से चल रही है और मेकर्स एक धमाकेदार टीजर लाने की तैयारी कर रहे हैं। Kalki movie 9 मई को रिलीज होगी। नंबर 5 पर है पृथ्वीराज सुकुमारन।
जो कुछ भी मेरी आंखों के सामने है वो सब मुझे चाहिए।
पृथ्वीराज सुकुमारन मलयालम इंडस्ट्री के जाने माने एक्टर हैं। सलार में देवा का दोस्त वरदा के रोल ने इन्हें पैन इंडिया पर पहचान दी। तो पृथ्वीराज सुकुमारन अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ की much awaited film Bade Miyan Chote Miyan में मेन villain के रोल में नजर आएंगे। बड़े मियां छोटे मियां एक साइंस फिक्शन फिल्म होने वाली है, जिसमें रोबोटिक मैटर भी देखने को मिलने वाला है। अक्षय कुमार टाइगर जो इंडिया के जाबाज सिपाही पृथ्वीराज सुकुमारन उनके नाक में दम करने वाले हैं। हालांकि उनका अभी तक चेहरा भी नहीं दिखाया गया है, बट ट्रेलर 26 मार्च को आने वाला है। ट्रेलर में पृथ्वीराज सुकुमारन हमें देखने को मिलेंगे। तो फिल्म फिलहाल जल्द ही रिलीज होने वाली है 10 अप्रैल यानी ईद के मौके पर। तो देखते हैं क्या होता है। नंबर 4 पर है जूनियर एनटीआर। RRR के जूनियर एनटीआर देवरा और War 2 के अंदर दिखने वाले हैं। स्पाई यूनिवर्स की अगली फिल्म War 2 के अंदर एक खतरनाक villain की एंट्री होने वाली है, वो है जूनियर एनटीआर। जूनियर एनटीआर ऋतिक रोशन के साथ भिड़ते नजर आएंगे। फिलहाल इसकी शूटिंग अभी चल रही है और हमें War 2 14 अगस्त 2025 में ही देखने को मिलेगी। हालांकि जब ये खबर आई थी कि जूनियर एनटीआर स्पाई यूनिवर्स में villain बनेंगे तो भाई विश्वास नहीं हो रहा था कि एनटीआर ऐसा कैसे कर सकते हैं, वो भी villain के रोल में, क्योंकि RRR से इनको इतनी सक्सेस मिली कि वह पैन इंडिया सुपरस्टार बन गए और इंडिया में नहीं बल्कि विदेशों में भी इनका डंका बजने लगा। बट अब कंफर्म हो चुका है कि जूनियर एनटीआर War 2 में villain के रोल में दिखेंगे। तो सोचो अगर एनटीआर ने villain बनने का फैसला लिया है तो किस लेवल का रोल होने वाला है। नंबर 3 रणबीर कपूर।
ஏய், அவன் செத்துட்டான்.
एनिमल के अंदर रणविजय बनकर भौकाल मचाने वाले रणबीर कपूर अब villain के रोल में दिखेंगे। एनिमल पार्क एनिमल के अंदर पोस्ट क्रेडिट सीन में रणबीर कपूर अजीज के रोल में दिखे थे, जो एक खूंखार कसाई है। अब एनिमल पार्क के अंदर रणबीर कपूर खुद से भी भिड़ते नजर आएंगे, यानी एनिमल पार्क के अंदर रणबीर कपूर के दो रोल देखने को मिलेंगे। अब अजीज रणविजय के दो दोस्तों को तो मारने के बाद रणविजय की फैमिली में घुसने वाला है। फिलहाल अभी एनिमल पार्क को आने में देरी लग सकती है, क्योंकि अभी संदीप रेड्डी वांगा प्रभास के साथ स्क्रिप्ट पर काम करेंगे। फिर अल्लू अर्जुन के साथ भी एक फिल्म आने वाली है। फिलहाल एनिमल पार्क 2026 में ही देखने को मिलेगी। नंबर 2 अर्जुन कपूर।
क्या बोला तूने?
अर्जुन कपूर एक्टर बनकर कुछ ना उखाड़ पाने के बाद अब villain बनकर भौकाल मचाएंगे। रोहित शेट्टी की कॉप यूनिवर्स की अगली फिल्म Singham again के अंदर अर्जुन कपूर की भी एंट्री हो चुकी है, वो भी खतरनाक villain के रोल में। सिर्फ अभी तक उनका फर्स्ट लुक के तौर पर एक पोस्टर रिवील किया गया है। पोस्टर में तलवार लेकर हंस रहे हैं। यहाँ तक कि लोग पुष्पा भाव से भी कंपेयर करने लगे थे। कुछ ने मजाक उड़ाया तो कुछ ने बोला कि शायद अर्जुन कपूर के लिए फिल्म कमबैक साबित हो सकती है। हालांकि Singham again के अंदर बॉलीवुड एक्टरों का भंडारा लगा हुआ है। अजय देवगन, करीना कपूर, अक्षय कुमार, टाइगर श्रॉफ,
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना।
रणवीर सिंह, दीपिका पादुकोण, जैकी श्रॉफ और अर्जुन कपूर। तो अजय देवगन की Singham again इस बार 15 अगस्त को पुष्पा 2 से भिड़ेगी और दोनों ही फिल्में एक से बढ़ के एक हैं। Number 1 Suriya.
Rolex. Sir! अब से sir. Yes sir. Okay sir.
Suriya sir Kamal Haasan की मच अवेटेड पिक्चर विक्रम 2 के अंदर रोलेक्स के किरदार में नजर आएंगे। दरअसल 2022 में आई एलसीयू यूनिवर्स की विक्रम के अंदर रोलेक्स का सिर्फ 5 मिनट का किरदार पूरी फिल्म पर भारी पड़ गया था और सूर्या के फिल्मी कैरियर की one of the best performance Rolex के किरदार को ही माना जाता है और यहीं से उन्हें पैन इंडिया लेवल पर भी पहचान मिली। हालांकि उसी समय उनकी जय भीम ने भी इंडिया के अंदर तबाही मचाई थी। अब एलसीयू यूनिवर्स की अगली फिल्म विक्रम 2 के अंदर सूर्या रोलेक्स के किरदार में नजर आएंगे, जिसमें दिल्ली और लियो दास भी देखने को मिलेंगे। अब रोलेक्स को दोबारा देखने के लिए पब्लिक काफी ज्यादा एक्साइटेड है। फिलहाल Kanguva के बाद ही रोलेक्स विक्रम 2 के अंदर नजर आएगा। तो आपके हिसाब से इनमें से किस एक्टर के villain के रोल के लिए आप एक्साइटेड है, कमेंट करके जरूर बताएं।